जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उन बारह बातों के बारे में जिनका ध्यान हर व्यक्ति यानी कि जो भी हिंदू हैं उनको अवश्य रखना चाहिए। वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियोस के लिए। वीडियो शुरू करते हैं। नंबर एक, क्या भगवान राम या भगवान कृष्ण कभी इंग्लैंड के हाउस ऑफ लॉर्ड के सदस्य रहे थे? नहीं ना, तो फिर ये क्या लॉर्ड राम लॉर्ड कृष्ण लगा रखा है? सीधे सीधे भगवान राम भगवान कृष्ण कहिए, अंग्रेजी में भी यही कहना है। नंबर दो, किसी की मृत्यु होने पर आर आई पी बिल्कुल मत कहिए, यानी कि रेस्ट इन पीस, जो दफनाने वालों के लिए कहा जाता है। हम सनातनी हैं, हमें कहना है ओम शांति अथवा मोक्ष प्राप्ति हो। आत्मा कभी एक स्थान पर आराम या विश्राम नहीं करती, आत्मा का पुनर्जन्म होता है अथवा उसे मोक्ष मिलता है। नंबर तीन, आपने रामायण एवं महाभारत जैसे ग्रंथों को कभी भी माइथोलॉजिकल मत कहिए। माइथोलॉजिकल शब्द बना है मिथ से और मिथ शब्द बना है हिंदी के मिथ्या शब्द से। मिथ्या अर्थात झूठा या जिसका कोई अस्तित्व ना हो। और हमारे सभी देवी देवता राम और कृष्ण वास्तविक रूप में प्रकट हुए थे। ये हमारा गौरवशाली इतिहास है और राम एवं कृष्ण हमारे ऐतिहासिक देव पुरुष हैं, कोई मैथोलॉजिकल कलाकार नहीं। नंबर फोर, अपने इष्ट देवों का नाम आदर सहित लें, उनका मजाक ना बनने दें। नंबर पाँच, हमारे मंदिरों को प्रार्थना गृह ना कहें। मंदिर देवालय होते हैं, भगवान के निवास गृह, वह प्रार्थना गृह नहीं होते। मंदिर में केवल प्रार्थना नहीं होती, अन्य पूजा पद्धति में सिर्फ साप्ताहिक प्रार्थना होती है, जबकि हिंदू धर्म में ये नित्य कर्म है। नंबर छः, अपने बच्चों के जन्मदिन पर दीप बुझा के अपशकुन ना करें, अग्निदेव को ना बुझाएं। दीप प्रज्वलित करना अर्थात प्रकाश का संचार करना। अपितु बच्चों को दीप की प्रार्थना सिखाएं। तमसो मा ज्योतिर्गमय। हे अग्नि देवता, मुझे अंधेरे से उजाले की ओर जाने का रास्ता बताएं। ये सारे प्रतीक बच्चों के मस्तिष्क में गहरा असर करते हैं। नंबर सेवन, कृपया स्पिरिचुअलिटी और मैटेरियलिस्टिक जैसे शब्दों का उपयोग करने से बचें। हिंदुओं के लिए सारा विश्व दिव्यता से भरा है।
स्पिरिचुअलिटी और मेटेरियलिस्टिक जैसे शब्द अनेक वर्ष पहले यूरोप से यहाँ आए, जिन्होंने चर्च और सत्ता में फ़र्क किया था, या विज्ञान और धर्म में। इसके विपरीत भारतवर्ष में ऋषि मुनि हमारे पहले वैज्ञानिक थे और सनातन धर्म का मूल विज्ञान में ही है। यंत्र, तंत्र एवं मंत्र हमारे धर्म का ही हिस्सा है। एट, शिन, इस शब्द के स्थान पर पाप शब्द का प्रयोग करें। हम हिंदुओं में केवल धर्म और अधर्म दो शब्द हैं। धर्म कर्तव्यपरायणता, न्याय एवं प्राप्त अधिकार, और अधर्म जब धर्म का पालन ना हो। पाप अधर्म का ही हिस्सा है। नो, ध्यान के लिए मेडिटेशन और प्राणायाम के लिए ब्रेथिंग एक्सरसाइज, इन संज्ञाओं का प्रयोग ना करें। यह बिल्कुल विपरीत अर्थ ध्वनित करते हैं। नंबर दस, क्या आप भगवान से डरते हैं? नहीं ना, डरना भी नहीं चाहिए, क्योंकि भगवान तो चराचर में विद्यमान है, अजन्मा, परोपकारी, न्यायकारी और सर्वशक्तिमान है। इतना ही नहीं, हम में स्वयं भगवान का अंश मौजूद है। तो फिर अपने आप को गॉड फियरिंग अर्थात भगवान से डरने वाला मत कहिए, गॉड बिलीवर या भगवान में विश्वास रखने वाला कहिए। नंबर ग्यारह, कभी भी किसी को बधाई देनी हो तो बधाई या शुभकामनाएं शब्द का प्रयोग कीजिए, और बधाई स्वीकार करनी हो तो धन्यवाद शब्द का प्रयोग कीजिए। मुबारक और शुक्रिया शब्द का प्रयोग ना किया जाए, क्योंकि इनके अर्थ अलग होते हैं। नंबर बारह, सनातन धर्म में सात फेरे लेकर विवाह किया जाता है, कोई कॉन्ट्रैक्ट का विवाह नहीं होता। इसलिए अपनी धर्म पत्नी को बीवी मत कहिए। यदि आप उन्हें अपनी जीवन संगनी मानते हैं तो पत्नी शब्द का प्रयोग कीजिए। यदि आप उनको कॉन्ट्रैक्ट के साथ ब्याह करके लाए हैं तो आप बीवी कह सकते हैं। ध्यान रहे, विश्व में केवल उनका सम्मान होता है जो स्वयं का सम्मान करते हैं। यह पोस्ट किसी के विरुद्ध नहीं है, ये बस अपनी सनातन संस्कृति के लिए आदर है। वीडियो आपको अच्छी लगी है, जानकारी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि लिखना ना भूलें। Thanks for watching.